जी तो इस सेकेंड सेनारियो है उसका ने एक ऊस्पिडल पेशिंट नारीयो विज्यूलाइज करोगे सोच होगे अच्छा ऐस्पिडिल में पेशिंट जोता है बिल्कुल और पेशिंट की कोई हिस्ट्री रिकॉर्ड होता है बिल्कुल तो देख लेते हैं इसको मजीर explain कर रहा है कि each patient has one or more history record मतलब आपके पास कोई भी अगर patient है तो उसके कोई एक से ज्यादा कोई records होंगे history records होंगे history records करने records करने एक ही बात है तो patient और records यह history records आपके दो entities होगी क्योंकि इनके हवाले से information वहाँ पे store होगी उसको अगर record होगा record में details होंगी कोई patient होगा patient के अगने details होगी that means कि वो entity बन सकती है आगे अगर देखें तो each patient history है each patient record belongs to exactly one patient मतलब यह उसी जीज़ को emphasize कर रहा है उसी को मजीद explain कर रहा है that means कि confirm होगया कि patient और record आपके दो entities है attributes यहाँ पर आपको बता है mentioned नहीं है अगर relationship की बात करें तो relationship आप लोगों को नजर आ रहा होगा कि आपके पास each patient has each patient has one or more history record has patient has कर जो word है वो patient records को connect कर रहा है तो आप scenario में देख सकते हैं diagram में patient has record ठीक है अब cardinalities कैसे बनी कि each patient has one or more records each patient has one record और he or she may can have many records ठीक है तो आगे सको मुझी इस नहीं लेवरेट नहीं कि आप मेंस patient has record लेकिन patient has one or many record अब record का patient से क्या connection है क्या cardinality है each patient history record belongs to exactly one exactly one patient exactly one means हमारे पास ये वाला साइन डबल स्ट्रोक थोड़ा obvious सभी है कि अगर पेशेंट है तो पेशेंट है तो पेशेंट अगर हॉस्पिटल आए तो इसका कोई नहीं रिकॉर्ड तो जरूर होगा न तभी तो भी तो वह हॉस्पिटल आए और इसके मुल्टिपल रिकॉर्स भी हो सकते हैं ज्यादा हिस्ट्रीश भी हो सकत होगे और definitely किसी एक पेशेंट के होंगे तो इसलिए हमने exactly one किया देखिए नहीं एक रिकॉर्ड है वो किसी पेशेंट से बिलाउंग नहीं करता यह बात sense नहीं करती एक रिकॉर्ड है वो multiple patients के हैं कैसे हो सकता है एक रिकॉर्ड असल में किसी एक पेशेंट का होगा है इसलिए हमारे पास यहाँ पर exactly one की situation आ गई